वहीं उत्तर प्रदेश के कई जिलों में लगातार बारिश हो रही है, लेकिन लगातार बारिश भीषण गर्मी से राहत बनकर तो आई है, लेकिन ये राहत कम अब आफत ज्यादा साबित होती जा रही है, जिसकी तस्दीक कर रही हैं ये तस्वीरें। उत्तर प्रदेश से आज ये तीन तस्वीरें सामने आई हैं। पहली तस्वीर लखीमपुर खीरी जिले की आप देख रहे हैं, बारिश के पानी में ट्रैक्टर ट्रॉली पूरी तरह से डूब चुकी है। दूसरी तस्वीर गोंडा की है, जहां सुबह से हो रही बारिश के चलते शहर के निचले इलाकों में पानी भर गया और कोतवाली कर्नलगंज में बारिश का पानी भर गया, जिसके बाद पुलिसकर्मियों को मजबूरन पानी के बीच में से ही काम करना पड़ रहा है। वहीं तीसरी तस्वीर बाराबंकी की है, जहां उप जिलाधिकारी हैदरगढ़ के दफ्तर में बारिश का पानी घुस आया। तो तीन तस्वीरें आप देखिए, लखीमपुर खीरी, गोंडा और बाराबंकी। किस तरह सरकारी दफ्तर और थानों में भी पानी भर जा रहा है और इसी हालत में सबको अपनी ड्यूटी करनी पड़ रही है। वहीं उत्तर प्रदेश के कई जिलों में लगातार बारिश हो रही है, लेकिन लगातार बारिश भीषण गर्मी से राहत बनकर तो आई है, लेकिन ये राहत कम अब आफत ज्यादा साबित होती जा रही है, जिसकी तस्दीक कर रही हैं ये तस्वीरें। उत्तर प्रदेश से आज ये तीन तस्वीरें सामने आई हैं। पहली तस्वीर लखीमपुर खीरी जिले की आप देख रहे हैं, बारिश के पानी में ट्रैक्टर ट्रॉली पूरी तरह से डूब चुकी है। दूसरी तस्वीर गोंडा की है, जहां सुबह से हो रही बारिश के चलते शहर के निचले इलाकों में पानी भर गया और कोतवाली कर्नलगंज में बारिश का पानी भर गया, जिसके बाद पुलिसकर्मियों को मजबूरन पानी के बीच में से ही काम करना पड़ रहा है। वहीं तीसरी तस्वीर बाराबंकी की है, जहां उप जिलाधिकारी हैदरगढ़ के दफ्तर में बारिश का पानी घुस आया। तो तीन तस्वीरें आप देखिए, लखीमपुर खीरी, गोंडा और बाराबंकी। किस तरह सरकारी दफ्तर और थानों में भी पानी भर जा रहा है और इसी हालत में सबको अपनी ड्यूटी करनी पड़ रही है। वहीं उत्तर प्रदेश के कई जिलों में लगातार बारिश हो रही है, लेकिन लगातार बारिश भीषण गर्मी से राहत बनकर तो आई है, लेकिन ये राहत कम अब आफत ज्यादा साबित होती जा रही है, जिसकी तस्दीक कर रही हैं ये तस्वीरें। उत्तर प्रदेश से आज ये तीन तस्वीरें सामने आई हैं। पहली तस्वीर लखीमपुर खीरी जिले की आप देख रहे हैं, बारिश के पानी में ट्रैक्टर ट्रॉली पूरी तरह से डूब चुकी है। दूसरी तस्वीर गोंडा की है, जहां सुबह से हो रही बारिश के चलते शहर के निचले इलाकों में पानी भर गया और कोतवाली कर्नलगंज में बारिश का पानी भर गया, जिसके बाद पुलिसकर्मियों को मजबूरन पानी के बीच में से ही काम करना पड़ रहा है। वहीं तीसरी तस्वीर बाराबंकी की है, जहां उप जिलाधिकारी हैदरगढ़ के दफ्तर में बारिश का पानी घुस आया। तो तीन तस्वीरें आप देखिए, लखीमपुर खीरी, गोंडा और बाराबंकी। किस तरह सरकारी दफ्तर और थानों में भी पानी भर जा रहा है और इसी हालत में सबको अपनी ड्यूटी करनी पड़ रही है।